हेलो गाइस तो इस वीडियो में मैं सेम प्रॉसेस से दो लुक्स क्रियेट करने वाले हूँ इस वीडियो में हम लोग सी शेप आई लुक्स क्रियेट करेंगे तो गाइस मैंने अपनी आईब्रोस पहले से ही सेट कर रखी है अगर आपको आईब्रोस रिलेटेड वीडियो देखनी है तो आपको लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको इस रेड कलर से अपनी क्रीज लाइन ड्रॉ करनी है स्टार्टिंग में हम थोड़ा कम अमाउंट में कलर लेंगे जब भी शैडो जादा पाउडरी होता है तो मैं उसे अपने हाथ पे डैप कर लेती हूं ताकि वो मेरे बेस को खराब ना करें आपको इस एक्षिन प्रॉक्स मेंटेन करते हुए ब्लेंडिंग देनी है करते हैं करते हैं अगर जैसे थोड़ा बहुत कलर बाहर आ भी जाए तो आप उसे अपनी फिंगर से क्लीन कर सकते हैं या फिर आप एक क्यू टिप ले सकते हैं मैं ये डाक प्राउन कलर यूज कर रहे हूं तो अब हम ये परपल कलर अपनी लेड एरिया पर डिपॉजिट करेंगे और इसको ब्लेंड आउट करेंगे प्राउन करेंगे तो गाइस ब्राउन कलर लेके हम लोग ब्रो हाइलाइटर को मर्ज कर लेंगे तो ये हमारा पहला लुक हो गया जिसमें आप सी सेक्शन स्मोकी आईस क्रियेट कर रहे हैं अब हम लोग अपनी लेड एरिया पर बेस अप्लाई कर लेंगे अब हम लेड़ झाहल क्याएस अब हम लेड़ सेक्शन स्मोकी आप और रहे लेड़ लेड़ स्मोकी आप लेड़ एर लेड़ ग्राइस और शे सब्सक्राइब और यूद एक ही बीज फार जारिख एल तो अब मैं ब्राउन कलर से एक्स्ट्रा बेस पर शेडिंग दे रहे हूं अगर ब्लेंडिंग में कोई भी मिस्टेक हो तो आप उसको पैंसिल ब्रश से करेक्ट कर सकते हैं तो गाइज मैं फ्लैट प्रश से ग्लिटर अप्लाई कर रहे हूं और ग्लिटर के अमाउंट बहुत ही कम अप्लाई करूंगी अक्टा प्रश से अच्टाँ तो ग्लिटर अप्लाई कर दो जाईज कर दो यव्लाई झाल झाल अगर आपको मेरा काम पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें and don't forget to subscribe झाल झाल